Hello everyone, welcome to SUCCESS WITH RAI ACADEMY। 11 सितंबर 2021 के Dainik Jagran के राष्ट्रीय संस्करण को इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे मेन हेडिंग, तालिबान ने अमरुल्लाह सालेह के भाई का किया कत्ल, यानी दिन प्रतिदिन तालिबान की क्रूरता बढ़ते जा रही है। उसने एक गर्भवती महिला को भी उसके बच्चे के सामने ही उसकी निर्मम हत्या कर दी और ये तब हत्या की गई थी जब संयुक्त राष्ट्र का एक दल तालिबान के प्रतिनिधियों द्वारा वार्ता कर रहा था। तो ये कहीं ना कहीं तालिबान का क्रूर चेहरा सामने आ गया है, जो वो बातें कर रहे थे कि अब वो बदलाव करेंगे अपने शासन प्रणाली में, अपनी संवेदनाओं को लेकर, तो ये दोहरा रवैया तालिबान का देखने को मिल रहा है। तालिबान में बंदूक के बल पर सत्ता पर कब्जा जमाने वाले तालिबान का क्रूर चेहरा दुनिया के सामने आने लगा है। काबुल में अपने अधिकारों की मांग को लेकर सड़कों पर उतरी महिलाओं और पत्रकारों पर ज्यादती करने वाले तालिबान ने अफगानिस्तान के उपराष्ट्रपति रहे अमरुल्लाह सालेह के बड़े भाई का कत्ल कर, कत्ल कर दिया है। हत्या से पहले उन्हें घोर यातनाएं दिए जाने की भी खबर है। तालिबान के अतीत से वाकिफ विश्व बिरादरी अफगानिस्तान की नई सरकार को लेकर आशंकित हो गई है। हालांकि ये हालात ये हो गए हैं कि ना तो तालिबान के साथ समझौता करने वाले अमेरिका को और ना ही दुनिया के दूसरे देशों को ही उसकी कथनों पर भरोसा हो रहा है। अमरुल्लाह सालेह के भाई रोहुल्लाह अजीज की हत्या की खबर पंजशीर घाटी पर तालिबान के कब्जे के दावे के एक दिन बाद आई है। रॉयटर को भेजे मैसेज में रोहुल्लाह अजीज के भतीजे एबादुल्लाह सालेह ने कहा कि उन्होंने मेरे चाचा को मार डाला, उन्होंने कल उनकी हत्या कर दी है और शव को दफनाने भी नहीं दिया है। अब तालिबान को जो मान्यता अमेरिका सरकार द्वारा दी गई है, उसके बाद ब्रिटेन हो या फिर और भी कई देश जैसे चाइना, पाकिस्तान, कई देश उसको मान्यता दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये विश्व बिरादरी के लिए भी घातक है और ख़ास तौर पर एशिया के लिए और एशिया में भी भारत के लिए, क्योंकि वो आतंकवादी संगठन तो है ही तालिबान, इसमें वो भारत को, जो भारत का अधिकृत कश्मीर है उसको किसी न किसी तरीके से पूरी तरीके से पाकिस्तान के कब्जे में दिलाना चाहता है और वहाँ पर आर्टिकल 370 की फिर से बहाली कराने के लिए, यानी कि ये बोल चुका है कि वहाँ जब 370 हटाया गया है, ये कहीं ना कहीं मुसलमान के अधिकारों का हनन है। अब रही बात, जब तालिबान इतना क्रूर संगठन है तो यहाँ पर कई आतंकी संगठन पनपेंगे जो कहीं ना कहीं दूसरे देशों के लिए भी मुसीबत बन सकते हैं। इसलिए अमेरिका हो या फिर पूरी विश्व बिरादरी हो, संयुक्त राष्ट्र हो, उसे तालिबान पर कई तरीके के प्रतिबंध लगाने चाहिए और अफगानिस्तान में एक स्वच्छ चुनाव के तहत नए राष्ट्रपति का चुनाव किया जाना चाहिए।
नेक्स्ट न्यूज है, भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच आज होगी पहली टू प्लस टू वार्ता। देखिए टू प्लस टू वार्ता क्या होती है। देखिए टू प्लस टू वार्ता में जो दो देश होते हैं उसके दो दो मंत्री या दो दो प्रतिनिधि आपस में किसी टॉपिक पर वार्ता करते हैं, इसे ही टू प्लस टू वार्ता बोला जाता है। यानी किसी देश के दो प्रतिनिधि जब आपस में बात करते हैं, दो दो प्रतिनिधि जब आपस में वार्ता करते हैं तो उसे टू प्लस टू वार्ता बोला जाता है। बदलते वैश्विक माहौल में नए मित्रों के साथ नई व्यवस्था गढ़ने की कोशिश में जुटे भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पहली टू प्लस टू वार्ता शनिवार को होगी। इस वार्ता में दोनों देशों के विदेश और रक्षा मंत्री उपस्थित होंगे। भारत इसी तर्ज पर जापान और अमेरिका के साथ भी विशेष सालाना बैठक आयोजित करता है। ऑस्ट्रेलिया के साथ टू प्लस टू वार्ता के बाद जल्द ही जापान और अमेरिका के साथ भी विदेश और रक्षा मंत्रियों की बैठक की तैयारी चल रही है। भारत इन तीनों देशों के साथ समग्र तौर पर रिश्तों को विकसित करने में जुटा है। साथ ही अलग-अलग रक्षा एवं विदेश मंत्रियों की वार्ता हो रही है। फिर क्वाड, जो कि चार देशों का संगठन है, अमेरिका, जापान, भारत और ऑस्ट्रेलिया के तहत भी इसके साथ साझा बातचीत होनी है। वार्ता में हिस्सा लेने भारत पहुंचे ऑस्ट्रेलिया के रक्षा मंत्री पीटर टुडो की शुक्रवार को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के साथ द्विपक्षीय बैठक भी हुई है। इसमें अफगानिस्तान के, के हालात पर चर्चा की गई है। दोनों देशों के रक्षा क्षेत्र में सहयोग स्थापित करने की संभावनाओं पर भी बात हुई है। राजनाथ सिंह ने ऑस्ट्रेलिया की कंपनी को भारत के रक्षा क्षेत्र में निवेश करने के लिए आमंत्रित करते हुए सरकार की तरफ से रक्षा क्षेत्र में विदेशी निवेश संबंधी नियमों का जिक्र किया है। नेक्स्ट न्यूज है, दाखिल खारिज की एंट्री से नहीं मिलता मालिकाना हक, सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि दाखिल खारिज यानी म्यूटेशन की प्रविष्टि से व्यक्ति को किसी संपत्ति का मालिकाना हक नहीं मिलता। राजस्व रिकॉर्ड में दाखिल खारिज प्रविष्टि का मकसद सिर्फ वित्तीय होता है। जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस अनिरुद्ध बोस की पीठ ने कहा है कि इस बात पर कोई विवाद नहीं हो सकता कि वसीयत के आधार पर अधिकार का दावा तभी किया जा सकता है जब वसीयत करने वाले की मृत्यु हो जाए। शीर्ष अदालत ने कहा कि अगर मालिकाना हक को लेकर कोई विवाद होता है, खासकर जब वसीयत के आधार पर जब वसीयत के अधिकार पर दावा करने वाले पक्ष को उचित अदालत से संपर्क करना चाहिए। अदालत के अदालत से संपर्क करने के बाद ही आवेदक के अधिकार का निर्धारण किया जा सकता है। इसके बाद दीवानी अदालत के फैसले के आधार पर ही जरूरी दाखिल खारिज प्रविष्टि की जा सकती है। अपने पूर्व के फैसले का जिक्र करते हुए शीर्ष अदालत ने कहा कि राजस्व रिकॉर्ड में संपत्ति के दाखिल खारिज से न तो मालिकाना हक मिलता है और न ही खारिज होता है और न ही स्वामित्व को लेकर इसमें कोई महत्व होता है। इस तरह की प्रविष्टि का मकसद सिर्फ भू राजस्व एकत्रित करना है। दिल्ली में शुरू हुआ पहला सोलर माइक्रो ग्रिड। बिजली आपूर्ति बाधित होने पर उपभोक्ताओं को सोलर माइक्रो ग्रिड से बिजली आपूर्ति की जाएगी। बीएसई ने दिल्ली में पहला सोलर माइक्रो ग्रिड बनाया है। इस स्मार्ट ग्रिड को तैयार करने में साढ़े पाँच करोड़ रुपए का खर्च हुआ है। इसमें लगाए गए लिथियम आयरन बैटरी से चार सौ छाछठ किलोवाट सौर ऊर्जा का भंडारण संभव हो सकेगा। इससे बिजली के पारंपरिक ग्रिड या नेटवर्क में खराबी आने की स्थिति में अस्पताल व अन्य जरूरी सेवाओं तथा आम उपभोक्ताओं को निर्बाध बिजली आपूर्ति करने में मदद मिलेगी। मालवीय नगर के शिवालिक में बनाए गए इस सोलर माइक्रोग्रिड का उद्घाटन दिल्ली के ऊर्जा मंत्री सत्येंद्र जैन ने किया है। उन्होंने दिल्ली में अन्य स्थानों पर भी इस माइक्रो इस तरह के माइक्रो ग्रिड बनाने की घोषणा की है। जैन ने कहा है कि इस परियोजना में दिल्ली सरकार को जर्मनी सरकार का सहयोग मिला है। इससे हमें सीखने का एक अवसर देगा। इस ग्रिड की गुणवत्ता उच्च स्तरीय है। इस ग्रिड का उपयोग दिल्ली की ऊर्जा प्रणाली को और बेहतर बनाने में किया जाएगा। यह परियोजना ऊर्जा के क्षेत्र में एक क्रांति और इसे बड़े पैमाने पर पूरा पूरी दिल्ली में दोहराया जाना चाहिए। देखिए, ये एक बहुत अच्छी स्कीम है अगर हम इसे समझें, जहां पर बिना प्रदूषण के हम सौर ऊर्जा ग्रहण, सौर ऊर्जा से बिजली उत्पादन कर सकते हैं। और आजकल आपने देखा होगा कि घरों के ऊपर भी सोलर पैनल लगाए जाते हैं ताकि एक किलोवाट या दो किलोवाट की बिजली का ही वो उपयोग कर सकें। तो ये एक अच्छा इनिशिएटिव माना जा सकता है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि ग्लोबल वार्मिंग के बाद अब माइक्रो प्लास्टिक प्लास्टिक बन रही बड़ी चुनौती। ग्लोबल वार्मिंग के बाद अब माइक्रो प्लास्टिक भी पर्यावरण के लिए एक बड़ी चुनौती बन गया है। इस, इसके महीन कण हवा और पानी के साथ साथ मिट्टी में भी मिल रहे हैं। भोजन के जरिए यह कण शरीर में पहुंचकर स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव डाल रहे हैं। इंसान ही नहीं, पशु पक्षी तक इसके दुष्प्रभाव का दंश झेल रहे हैं। लेकिन विडंबना यह है कि ना तो स्वास्थ्य पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव को लेकर कोई अध्ययन हुआ है और ना ही माइक्रोप्लास्टिक प्रदूषण की रोकथाम को लेकर कुछ उपाय ही किए जा रहे हैं। लंबे समय से प्लास्टिक प्रदूषण पर काम कर रहे दिल्ली के गैर सरकारी संगठन टॉक्सिक लिंक ने इसी मुद्दे पर Swedish society for nature conservation के साथ मिलकर जनता में जागरूकता फैलाने के लिए ढाई मिनट की एक फिल्म तैयार की है। इस फिल्म को अभी इंटरनेट मीडिया पर साझा किया गया है। जल्द ही इसे आधिकारिक रूप से रिलीज किए जाने की भी प्लानिंग है।
अब इस फिल्म में जो संदेश दिया गया है उसे देख लेते हैं कि फिल्म में संदेश दिया गया है कि अब मछली भी सेहतमंद भोजन का पर्याय नहीं रह गई है। हर साल समुद्र में 8 मिलियन टन प्लास्टिक पहुंच रहा है। यह टूटकर माइक्रोप्लास्टिक में बदल जाता है। प्लास्टिक कण जब टूटकर 5 माइक्रोमीटर से छोटे हो जाते हैं तो उनको माइक्रोप्लास्टिक कण कहा जाता है। माइक्रोप्लास्टिक फूड चेन के जरिए इंसान ही नहीं पशु पक्षियों के शरीर में भी जा रहा है। टूथपेस्ट, शैम्पू और हेयर क्रीम के जरिए रोजाना औसतन 2.4 माइक्रोग्राम माइक्रोप्लास्टिक कण हमारे शरीर में जाते हैं। कारों के टायरों से हर 100 किलोमीटर पर 20 ग्राम प्लास्टिक की धूल उड़ती है। अब ये क्या है नैनो प्लास्टिक? देखिए, एक माइक्रोमीटर से भी कम आकार के प्लास्टिक कणों को नैनो प्लास्टिक्स कहा जाता है। वे अपने कम आकार के कारण पर्यावरण के लिए अधिक जोखिम पैदा करते हैं। उदाहरण के लिए कार और ट्रक के टायरों से धूल, सिंथेटिक टेक्सटाइल, रस्सियां, पेंट आदि प्लास्टिक की धूल कार के पहिए और सड़क के बीच घर्षण से बनती है। नेक्स्ट न्यूज़ है कि अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष बने इकबाल सिंह लालपुरा। पंजाब कैडर के पूर्व आईएएस अधिकारी सॉरी आईपीएस अधिकारी इकबाल सिंह लालपुरा ने शुक्रवार को राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष का कार्यभार संभाल लिया है। उन्होंने आयोग के निवर्तमान अध्यक्ष गयोरुल हसन का स्थान लिया है। पुलिस अधिकारी के रूप में लालपुरा को कई पुरस्कारों से सम्मानित किया जा चुका है। पेट्रा के अनुसार लालपुरा द्वारा अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभालने के मौके पर केंद्रीय अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने कहा कि नरेंद्र मोदी सरकार का संकल्प है कि समाज का हर व्यक्ति खुद को सुरक्षित महसूस करे और देश के विकास में भागीदार बने। लालपुरा ने कहा कि पीएम ने उन्हें लोगों की सेवा का अवसर दिया है। वे समाज में फैलाई जा रही गलत सूचनाओं और डर को खत्म करने के लिए कार्य करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है कि अफगानिस्तान के नाजुक हालात भारत के लिए खतरा। अफगानिस्तान के हालात को बेहद नाजुक बताते हुए भारत ने संयुक्त राष्ट्र में कहा है कि वहां के हालात सीधे तौर पर भारत के लिए खतरा है। यह बेहद जरूरी है कि अफगानी जमीन से आतंकवाद नहीं होने देने के अपने वादे पर तालिबान कायम रहे। उसके इस वादे में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्ताव एक बारह सौ सड़सठ के तहत पाकिस्तान के प्रतिनिधित्व आतंकी संगठन लश्कर तोयबा और जैश ए मोहम्मद का भी जिक्र है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के राजदूत टी एस तिरुमूर्ति ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अफगानिस्तान पर हुई चर्चा में कहा है कि भारत ने अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में निजी लाभ के लोभ से ऊपर उठकर अफगानिस्तान के लोगों के साथ खड़े होने की अपील की है ताकि इस इस देश के लोग शांति, स्थिरता और सुरक्षा के साथ जी सके। उन्होंने संयुक्त राष्ट्र के संबोधन में कहा कि अफगानिस्तान का करीबी पड़ोसी और वहां के लोगों का मित्र होने के नाते वहां के मौजूदा हालात सीधे तौर पर भारत के लिए भी खतरा है। नेक्स्ट न्यूज़ है बिजनेस पेज से और फेरी वालों के लिए खुले डिजिटल दरवाजे। शहर में फेरी लगाने और चाट पकौड़े की दुकानों पर भुगतान की डिजिटल सुविधा होगी। गलियों में लगने वाली इन अस्थायी दुकानों के दुकानदारों को इसके लिए प्रशिक्षित किया जाएगा। सारा भुगतान यूपीआई और क्यूआर कोड के जरिए किया जा सकेगा। इसके लिए देश के 223 शहरों के ऐसे स्ट्रीट वेंडर यानी गली कूचों के अस्थायी दुकानदारों और फेरी लगाने वालों को चिन्हित कर प्रशिक्षित किया जाएगा, जिसकी शुरुआत भी हो चुकी है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के साथ मिलकर शहरी विकास मंत्रालय ने यह योजना चालू की है। शहरी क्षेत्रों में इन पटरी दुकानदारों को सूचना प्रौद्योगिकी के मार्फत सशक्त बनाने के लिए मैं भी डिजिटल 3.0 की टैग लाइन की शुरुआत की गई है। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के तहत असंगठित क्षेत्र के इन दुकानदारों को बैंक से रियायती और मामूली शर्तों पर ऋण भी दिया जा दिया जा रहा है। शहरी विकास मंत्रालय के मुताबिक इस डिजिटल अभियान में भारत पे, फोन पे, पेटीएम और एसवेयर हिस्सा ले रहे हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि जुलाई के औद्योगिक उत्पादन में ग्यारह दशमलव पाँच फीसदी की बढ़ोतरी। जुलाई के औद्योगिक उत्पादन में पिछले साल जुलाई के मुकाबले ग्यारह दशमलव पाँच फीसदी की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। वहीं मैन्युफैक्चरिंग में दस दशमलव पाँच फीसदी तो कैपिटल गुड्स में उनतीस दशमलव पाँच फीसदी का इजाफा रहा है। मैन्युफैक्चरिंग में बढ़ोतरी अर्थव्यवस्था में मांग को दर्शाता है, जिससे नए रोजगार भी निकलते हैं। तो कैपिटल गुड्स के उत्पादन में बढ़ोतरी मैन्युफैक्चरिंग क्षेत्र में नए निवेश को जाहिर करता है। विशेषज्ञों का कहना है कि पिछले साल जुलाई के औद्योगिक उत्पादन में दस दशमलव पाँच फीसदी की गिरावट हुई थी और इस वजह से भी इस साल जुलाई के औद्योगिक उत्पादन में दहाई अंक की बढ़ोतरी दिख रही है। शुक्रवार को सरकार की तरफ से जारी आंकड़ों के मुताबिक इस साल जुलाई माह में खनन क्षेत्र के उत्पादन में पिछले साल जुलाई के मुकाबले उन्नीस दशमलव पाँच प्रतिशत, बिजली उत्पादन में ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत, प्राइमरी गुड्स में बारह दशमलव चार प्रतिशत, इंटरमीडिएट गुड्स में चौदह दशमलव एक प्रतिशत, इंफ्रा और कंस्ट्रक्शन गुड्स में ग्यारह दशमलव छः प्रतिशत का की गिरावट दर्ज की गई थी।
नेक्स्ट पेज है हमारा एडिटोरियल पेज। एडिटोरियल पेज में जो पहला आर्टिकल है, फिर 9-11 हमले के पहले जैसे हालात, और ये आर्टिकल लिखा है काउंसिल ऑफ स्ट्रेटेजिक अफेयर्स से संबद्ध सामरिक विश्लेषज्ञ दिव्य कुमार सोती द्वारा। बीते दिनों जब तालिबान का एक प्रतिनिधिमंडल संयुक्त राष्ट्र के प्रतिनिधि से मिल रहा था, तब उसी समय काबुल में तालिबानी आठ महीने की गर्भवती एक महिला पुलिस अधिकारी की उसके ही बच्चे के सामने निर्मम हत्या कर रहे थे। पिछली बार जब तालिबान शासन में था तो उसने बामियान में बुद्ध की प्रतिमाओं को तोप से उड़ा दिया था। नौ ग्यारह के हमलावरों को संरक्षण भी दिया था। इस बार उसने शुरुआत अफगानिस्तान के सम्मानित शिया नेता अब्दुल अली मजारी के स्मारक को नष्ट करके की है। स्पष्ट है कि तालिबान नहीं बदला है। ऐसे में यह विचारणीय है कि अगर वामपंथी झुकाव वाले बाइडेन प्रशासन और चीन की सहायता से तालिबान संयुक्त राष्ट्र जैसे मंचों पर स्वीकार्यता पा भी लेता है, तो क्या अफगानिस्तान की स्थिति से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित देश भी क्या तालिबान के प्रति अपना रवैये को बदल सकते हैं? यह प्रश्न इसलिए क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय मीडिया का एक धड़ इस पर विचार में लगा है कि तालिबान को वैस-, व्यापक वैश्विक स्वीकार्यता मिल रही है। इस प्रश्न का उत्तर भारत की भावी अफगानिस्तान नीति निर्धारण के लिए भी अहम है। ताजिकिस्तान का कहना है कि वह अफगानिस्तान में ऐसी किसी सरकार को मान्यता नहीं देगी जो समावेशी ना हो। ताजिक सरकार रूस के काफी करीब है और यह संभव है कि यह सब मास्को की मौन सहमति के बिना हुआ हो। यूं तो रूस उन चंद देशों में है जिसे तालिबान द्वारा अपनी ताजपोशी के समारोह में आमंत्रित किया गया है, मगर ताजिक सरकार के रुख से स्पष्ट है कि रूस ऊपरी समर्थन दिखाते हुए अंदर से तालिबानी सत्ता के उदय में उदय से जन्म लेने वाले खतरे को लेकर सजग है और तालिबान को काबू में रखने के लिए खुफिया और कूटनीतिक स्तर पर भी काम करेगा। पहले से भी रूस और भारत ताजिकिस्तान के जरिए पंजशीर में अहमद शाह मसूद के नेतृत्व वाले नॉर्दर्न अलायंस को सैन्य और चिकित्सीय सहायता पहुंचाया करते थे। पिछले दिनों राष्ट्रपति पुतिन ने प्रधानमंत्री मोदी से अफगानिस्तान को लेकर चर्चा की और रूस के राष्ट्रपति यानी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार से नई दिल्ली में एनएसए अजीत डोभाल से अफगानिस्तान संकट के मद्देनजर आपसी सहयोग, सुरक्षा सहयोग बढ़ाने पर चर्चा की है। फ्रांस ने भी तालिबान सरकार को मान्यता देने के लिए पांच शर्तें रखी हैं।
तालिबान के नए प्रधानमंत्री और गृह मंत्री असंख्य आत्मघाती आतंकी हमलों के लिए जिम्मेदार रहे हैं। उनके भावी इरादों के साथ यह भी देखने वाली बात होगी कि क्या तालिबान का सत्ता में आना इस्लामिक जगत की राजनीतिक खाई को और चौड़ा करेगा। तालिबान को सत्ता में लाने में कतर का बड़ा हाथ है, जिसके बढ़ते कदम को शेख सुन्नी अरब सल्तनतें पसंद नहीं करती हैं। 9-11 हमले के बाद से सऊदी अरब ने तालिबान से रिश्ते तोड़ लिए थे और यमन मामले में पाकिस्तान द्वारा मदद से इनकार करने के बाद से उससे भी उसके रिश्ते अच्छे नहीं रहे हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है दुनिया की दृष्टि बदलने वाले विवेकानंद। हालांकि आर्टिकल अच्छा है लेकिन एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, तो इसलिए इस आर्टिकल को आप खुद पढ़िएगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट है राजनीति के अपराधी। जैसा कि बसपा प्रमुख जो है मायावती, उन्होंने बोला है कि इस बार जो उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उसमें बसपा पार्टी किसी भी अपराधी को टिकट नहीं देगी। तो ये अपनी साफ सुथरी छवि पेश करना चाहते हैं। तो राजनीति में अगर ऐसा होता है तो ये एक बदलाव माना जाएगा। नेक्स्ट पेज पर आते हैं। स्पोर्ट्स पेज से एक न्यूज़ है हमारे लिए कि अफगानिस्तान का विश्व कप खेलना मुश्किल। ऑस्ट्रेलिया के टेस्ट कप्तान टिम पेन का मानना है कि अफगानिस्तान का अगले महीने टी ट्वेंटी विश्व कप में भाग लेना मुश्किल लग रहा है, क्योंकि तालिबान द्वारा महिला क्रिकेट पर प्रतिबंध लगाए जाने से अन्य देश उसके खिलाफ खेलने से इनकार कर सकते हैं। तालिबान ने अंतरिम सरकार गठित करने के तुरंत बाद महिलाओं पर क्रिकेट और अन्य सभी खेलों में भाग लेने पर प्रतिबंध लगा दिया है। इसमें अफगानिस्तान की पुरुष टीम का टेस्ट दर्जा भी खतरे में पड़ गया है। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नियमों के अनुसार सभी टेस्ट खेलने वाले देशों की महिला टीमों टीमें होना आवश्यक है। तो ये आज का यानी 11 सितंबर 2021 का Dainik Jagran का राष्ट्रीय संस्करण था। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो में आप यानी कि इस Dainik Jagran के वीडियो में आपको और क्या चेंजेस चाहिए या आपके क्या सुझाव हैं, आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।